हेलो फ्रेंड्स, मैं Sabita Chakarbarty. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें।
आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ patta gobhi की रेसिपी बिना प्याज लहसुन के। बहुत ही ज़्यादा tasty होता है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा के ऑल कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। पहले हम लोग एक पैन ले लेंगे, उसमें एक बड़ा चम्मच Oil ऐड करेंगे। Oil डालने के बाद हम लोग एक चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे और एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून हम लोग हींग ऐड करेंगे। हींग डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और हींग गोभी वगैरह में डालने से अच्छे रहते हैं, डाइजेशन में हेल्प करते हैं। और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को इस तरह से काट लिया है और इसे ऐड कर देंगे और इसे हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। इसे हमें दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। देखिए हमने फ्राई कर लिए हैं, ये हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम लोग दो टमाटर को इस तरह रफली काट लिया है, इसे ऐड करेंगे और अदरक पेस्ट को ऐड कर देंगे और दो हरी और लाल मिर्च है उसे भी हमने ऐड कर लिया है। उसके बाद हम लोग नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और यहाँ पे मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, one teaspoon red chilli powder और यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर वन टीस्पून और यहाँ पे धनिया पाउडर वन टीस्पून। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम लोग ये हरा मटर ऐड करेंगे। थोड़ा देर इसे भून लेंगे।
अब हम लोग इसमें यहाँ पे मैंने patta gobhi को अढ़ाई सौ ग्राम patta gobhi है, इसे मैंने काट के अच्छे से साफ़ कर लिया है और धो भी लिया है। इसे मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है, देख सकते हैं। इसे अच्छे से फैला देंगे और इसे कवर कर देंगे और कवर करके कुक करेंगे। देखिए कवर करके कुक करने के बाद गोभी के पत्ते एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम लोग इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस रेसिपी में पानी का ज़रूरत नहीं है क्योंकि गोभी में ऑलरेडी पा, पानी होता ही है। इसे अच्छे से मिक्स मिक्स करेंगे और इसे ढक ढक के कुक करेंगे, जिससे गोभी और आलू बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। फिर से हम लोग कवर कर देंगे। ये देख सकते हैं आप कितना पानी रिलीज़ हो चुका है गोभी से। हमने बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं किया है, फिर भी इससे कितना पानी रिलीज़ हो चुका है। देखिए आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। ये हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लोग लास्ट में Garam Masala ऐड करेंगे। ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे अब हम लोग सर्व करेंगे। इसे आप दाल चावल के साथ सर्व करें या रोटी पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक का बटन को क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.